हेलो फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे canada study visa के बारे में। पब्लिक वर्सेस private college एक बड़ा क्वेश्चन सामने आया है जब से canada के immigration मिनिस्टर ने लास्ट तीन स्टेटमेंट में कंटिन्यू private college पे बड़ा एक्शन लेने की बात कही है, जहां पर सबसे बड़ी प्रॉब्लम उन सभी बच्चों के लिए जिन्होंने ऑलरेडी private college में एडमिशन ले लिया है, जिनको वीज़ा आ चुका है, जहां 2024 में जो बच्चे अप्लाई करना चाहते हैं उनके लिए सबसे बड़ा क्वेश्चन है कि कौन से ऐसे private college हैं जहां पर बड़ा एक्शन लिया जा सकता है, क्योंकि अभी तक का जो स्टेटमेंट है immigration मिनिस्टर का, वहां पर कोई भी ऐसा फ्रेमवर्क उनकी तरफ से नहीं दिया गया, जहां कोई हिंट अभी तक ऐसा नहीं दिया गया जहां से ये डिसाइड किया जा सके कि किस तरह के कॉलेज पे आने वाले समय में एक्शन हो सकता है। ना ही अभी तक canada के immigration मिनिस्टर की तरफ से, IRCC की तरफ से किसी भी कॉलेज का नाम लिया गया है। सो जितने भी private college हैं canada में वो सभी इस समय बहुत रिस्की है। किसी भी private college में क्या हो रहा है, एक बच्चा होने के नाते, एक स्टूडेंट होने के नाते, फिर चाहे वो स्टूडेंट डेली बेसिस पर वहाँ पर क्लासेस लेने जा रहा है, वो नहीं समझ सकता कि वो अगर ऑडिट होता है उसके कॉलेज का तो उसका कॉलेज उस ऑडिट में पास होगा या उसका ऑडिट फेल होगा। जैसे हमने मॉन्ट्रियल में देखा था कि बहुत सारे बच्चे जो college already post graduate work permit दे रहे थे मॉन्ट्रियल में, बहुत सारे इंडियन बच्चे, पंजाब के बच्चे उस कॉलेज में पढ़ रहे थे, वहाँ पर उनका ऑडिट हुआ, 10 कॉलेज का ऑडिट फेल हुआ और उनका पोस्ट ग्रेजुएट वर्क परमिट होना, और वहाँ पर जितने भी बच्चे थे उनको बहुत बड़ी प्रॉब्लम आई, बहुत सारे बच्चों का फीस डूब गया। क्या वही सीन दोबारा रिपीट होगा? आपको नहीं लगता कि canada के immigration मिनिस्टर या IRCC को थोड़ा हिंट दे देना चाहिए बच्चों को, ताकि वो बच्चे पहले से एक डिसीज़न ले पाएँ, पहले से कुछ ना कुछ अपना जो प्लान है उसके अकॉर्डिंग कर पाएँ कि आने वाले दिनों में हम रिस्क में ना चले जाएं। आज इस वीडियो में वही चीज़ डिस्कस करेंगे कि फ्रेमवर्क क्या हो सकता है, उस फ्रेमवर्क के बारे में बात करेंगे, किस कॉलेज में आप एडमिशन ले रहे हो उस कॉलेज के बारे में बात करेंगे, 2024 में जिन बच्चों को वीज़ा आ चुका है, जो बच्चे क्लासेस ले रहे हैं private college में, उनको क्या करना चाहिए ताकि उस समय से पहले जब तक कोई बड़ा एक्शन लिया जाए उससे पहले वो अपने आप को सेव कर ले। इस वीडियो को लाइक और शेयर और हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, क्योंकि मेरी कोशिश है कि जो भी जेन्युइन इन्फॉर्मेशन है वो आप तक सबसे पहले लेकर आई जाए, ताकि जो आप अपना डिसीजन है वो अकॉर्डिंगली ले सकते। सबसे पहले बात करेंगे जो canada के immigration मिनिस्टर का स्टेटमेंट था, उन्होंने बहुत क्लियरली इस चीज़ को कहा है कि आने वाले समय में जो private college हैं जो रूल्स एंड regulations को फॉलो नहीं कर रहे उन पर बड़ा एक्शन होने वाला है। ये तो बिल्कुल साफ है कि बहुत सारे private college आने वाले समय में बंद होंगे, फिर चाहे उनके पास पोस्ट study वर्क परमिट है चाहे नहीं है। अगर वो अच्छा काम नहीं कर रहे, रूल्स एंड regulations को फॉलो नहीं कर रहे, तो उन पर बड़ा एक्शन लिया जा सकता है, मगर कोई फ्रेमवर्क नहीं है। अगर मैं फ्रेमवर्क को देखता हूं तो पुराना जो फ्रेमवर्क दिया था, क्योंकि उन्होंने उस समय एक बात कही थी कि हम टू लेवल एजुकेशन सिस्टम बनाने जा रहे हैं आने वाले समय में, जिसमें 2024 का उन्होंने नाम लिया था। और आने वाले समय में आपके सामने बहुत जल्दी ट्रस्टेड और नॉन ट्रस्टेड इंस्टीट्यूशन का जो पॉइंट है वो आने वाला है।
अभी वही फ्रेमवर्क को अगर हम देखते हैं जो ट्रस्टेड इंस्टीट्यूशन के लिए है, अगर आपका कॉलेज वो सारे पॉइंट्स को कंटिन्यू टिक करता है, यानी कि उन सभी को फॉलो करता है, तो आपका कॉलेज हो सकता है कि आने वाले समय में बंद ना हो। मगर फिर भी सारे private college क्या कर रहे हैं, उनके अकाउंट्स में क्या चल रहा है, बच्चों से कितना फीस लिया जा रहा है, क्या आगे टैक्स हो रहा है नहीं हो रहा, वो एक बच्चा या एक स्टूडेंट होने के नाते आपको मालूम नहीं पड़ेगा जब तक आपके कॉलेज का ऑडिट नहीं होगा, उस ऑडिट में आपका कॉलेज क्लियर नहीं होगा, तब तक आपका जो private college है वो रिस्की ही है। सो, इस समय सबसे पहली रिकमेंडेशन तो मेरी ये है कि 2024 में कोई भी बच्चा जल्दी जल्दी कोई जल्दबाजी में किसी कंसल्टेंट के पीछे लगकर किसी भी private college में फ़िलहाल एडमिशन ना ले। आपके पास पब्लिक कॉलेज की बहुत सारी ऐसी ऑप्शंस हैं जो अच्छे पब्लिक कॉलेज हैं। पब्लिक कॉलेज में जाएंगे तो आपका पहले तो ये रिस्क बिल्कुल ज़ीरो हो गया, आप फर्स्ट डे से ही माइंड से बिल्कुल फ्री हैं, आपके आप पर कोई भी टेंशन नहीं है कि आपके कल को कॉलेज का ऑडिट होगा, उस ऑडिट में क्या होगा। पहला पॉइंट तो ये है कि आपको private college में एडमिशन लेना ही नहीं, कोई भी private college है, चाहे वो पोस्ट ग्रेजुएट वर्क परमिट में आपको डील कर रहा है चाहे नहीं कर रहा। अभी दूसरा बड़ा क्वेश्चन है जो फ्रेमवर्क है। देखिए, अगर ट्रस्टेड इंस्टीट्यूशन का फ्रेमवर्क हमने देखते हैं तो वहाँ पर उन्होंने सेवन पॉइंट दिए हैं। अगर आपका कॉलेज आपको लगता है कि वे सेवन पॉइंट्स पे अपना ऑडिट क्लियर करवा सकता है तो आपको उस कॉलेज में एडमिशन ले लेना चाहिए। फ्रेमवर्क में जो पहला पॉइंट है वो है रिटेंशन रेट, यानी कि आपके कॉलेज में फॉर एग्जांपल हंड्रेड बच्चों ने एडमिशन लिया किसी भी इंटेक में और canada आते ही उसमें से ज़्यादातर बच्चों ने अपना कॉलेज चेंज कर लिया और बहुत कम बच्चे हैं जिन्होंने अपना प्रोग्राम आपके कॉलेज में कंप्लीट किया, तो आप मान लीजिए कि पहला पॉइंट है आपके कॉलेज का वो क्रॉस हो गया, आपके कॉलेज पे बड़ा एक्शन लिया जा सकता है, क्योंकि आपके कॉलेज में जो बच्चा वीज़ा लेकर आता है, जैसे ही वो कॉलेज को देखता है, कॉलेज के सिस्टम को देखता है, वो वहाँ पर study नहीं करना चाहता और वो किसी अनदर कॉलेज में एडमिशन ले रहा है, यानी कि वहाँ पर क्वालिटी एजुकेशन नहीं मिल रहा। अगर आपका कॉलेज ऐसा है तो आपको प्रॉब्लम आ सकता है। दूसरा है जो बड़ा पॉइंट है, on time program completion rate, यानी कि कितने ऐसे बच्चे हैं जिन्होंने आपके कॉलेज में एडमिशन लिया, कोर्स भी स्टार्ट किया और अपना कोर्स ऑन टाइम कंप्लीट किया, क्योंकि बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो क्लासेस नहीं लगाते, जिनकी सप्लीज आ जाती हैं, जिनसे प्रोग्राम ऑन टाइम कंप्लीट नहीं होता। उस केस में भी जो जो क्वालिटी एजुकेशन है वो आपके कॉलेज में नहीं मिल रही। अगर आपके कॉलेज में हंड्रेड बच्चों ने कोर्स स्टार्ट किया और उसमें से फिफ्टी परसेंट बच्चे ही ऑन टाइम अपना कोर्स कंप्लीट कर पाए, तो भी आपके कॉलेज पे क्रॉस लग सकता है, यानी कि बंद होने के आसार हैं उसके। उसके बाद जो थर्ड है परसेंटेज ऑफ रेवेन्यू, कि आपका जो परसेंटेज ऑफ रेवेन्यू है फ्रॉम इंटरनेशनल स्टूडेंट वो कितना है। ऐसा तो नहीं कि आपके कॉलेज में कोई जो वहाँ के लोकल बच्चे हैं वो एडमिशन लेना ही नहीं चाहते।
आपके कॉलेज में सिर्फ जो इंटरनेशनल स्टूडेंट हैं, जो सिर्फ canada आना चाहते हैं कम फीस के लिए, सिर्फ वही एडमिशन लेके आ रहे हैं। अगर परसेंटेज ऑफ रेवेन्यू में आपके इंटरनेशनल स्टूडेंट का योगदान ज़्यादा है किसी कॉलेज में, खासकर private college की बात करूंगा, तो उस कॉलेज पे भी आने वाले दिनों में बड़ा एक्शन हो सकता है। क्योंकि अगर लोकल बच्चा है, वो सारी कंडीशन को जानता है और वो उस कॉलेज में एडमिशन नहीं ले रहा, तो आप मानकर चलिए कि आपके कॉलेज में रिस्की हो सकता है। उसके बाद आता है फोर्थ पॉइंट, स्कॉलरशिप कितना अवार्ड किया है आपके जो कॉलेज ने स्टूडेंट के लिए। अगर आपके कॉलेज की तरफ से जो जिन बच्चों को रिक्वायरमेंट है उनको स्कॉलरशिप नहीं दिया जा रहा, तो भी आपके कॉलेज पे बड़ा एक्शन आ सकता है। और मैक्सिमम private college किसी भी तरह का स्कॉलरशिप नहीं देते, जहां वो अपनी फ़ीस को बहुत बढ़ा चढ़ा कर बताते हैं और बाद में उसी में से स्कॉलरशिप दे देते हैं। मगर स्कॉलरशिप अगर आपके कॉलेज की तरफ से प्रॉपर बच्चों को जिनको ज़रूरत है उनको नहीं दिया जा रहा, ये भी एक क्राइटेरिया हो सकता है। उसके बाद जो फंडिंग है जो इंटरनेशनल स्टूडेंट की सपोर्ट के लिए यूज़ कर रहा है कॉलेज, वो कितने परसेंट जो उसका टोटल रेवेन्यू है, यानी कि इंटरनेशनल स्टूडेंट की सपोर्ट के लिए जो टोटल रेवेन्यू वो इंटरनेशनल स्टूडेंट की तरफ से ले रहा है, उसका कितना परसेंट वो उन्हीं बच्चों की सपोर्ट के लिए लगा रहा है। अगर वो परसेंटेज भी कम होगी तो भी आपके कॉलेज पे एक्शन आ सकता है। और मैक्सिमम कॉलेज, private college ऐसे हैं जो किसी भी इंटरनेशनल स्टूडेंट के लिए सपोर्ट के लिए बहुत ज़्यादा परसेंटेज यूज़ नहीं करते। ये भी एक बड़ा क्राइटेरिया होगा जो आने वाले दिनों में ये डिसाइड करेगा कि कौन से private college ओपन होंगे और कौन से private college बंद होंगे। उसके बाद आ जाता है housing, housing for international student, यानी कि अकोमोडेशन। अगर आप एज ए इंटरनेशनल स्टूडेंट किसी कॉलेज में गए हैं, उस कॉलेज के पास हज़ार सीट है students के लिए, तो वो कितने students को अपने कैंपस में हाउसिंग दे सकता है, जहाँ उनका जो सिस्टम है, चाहे वो कैंपस के बाहर है किसी कॉलेज का, कितने बच्चों के लिए अकोमोडेशन वो प्रोवाइड कर सकता है। और private college तो जो खुद ही दो कमरे में चल रहा है, जो खुद ही पांच कमरे में चल रहा है, वो कहाँ अकोमोडेशन दे देगा किसी को। तो ये एक बड़ा आने वाले दिनों में, क्योंकि सबसे बड़ी प्रॉब्लम अगर canada में है वो हाउसिंग की है, और हाउसिंग में अगर अकोमोडेशन आपके कॉलेज के पास नहीं है, जो कि मैक्सिमम private college के पास नहीं है, उस केस में आपको प्रॉब्लम आ सकता है। उसके बाद आता है टीचर स्टूडेंट रेशो, यानी कि अगर आपके पास एक, एक हज़ार टीचर है, आ, एक हज़ार स्टूडेंट है, चाहे वो लोकल है चाहे वो इंटरनेशनल है, उसके अगेंस्ट आपके पास कितने टीचर हैं। मैक्सिमम private college यूनिवर्सिटीज़ में बच्चे क्लासेस नहीं लेते और इसी चीज़ के लिए वो बच्चे चाहते हैं कि वो private college में चले जाएं।
अभी अगर वहाँ पर टीचर ही नहीं होगा, अगर स्टूडेंट टीचर रेशो ही नहीं सही होगी, तो कैसे वो कॉलेज सर्वाइव करेगा जहाँ क्वालिटी एजुकेशन दे पाएगा? ये भी एक क्राइटेरिया हो सकता है। अभी आपने देखना है कि आपका कॉलेज इन सभी पॉइंट्स को फुलफिल करता है या नहीं करता। पोस्ट ग्रेजुएट वर्क परमिट होना या नहीं होना ये बहुत बड़ा क्वेश्चन नहीं है, क्योंकि गवर्नमेंट ने सिर्फ ये देखना है कि कौन से कॉलेज यूनिवर्सिटीज़ हैं जो रूल्स एंड regulations को फॉलो करते हैं, जो क्वालिटी एजुकेशन प्रोवाइड करते हैं, जिनके पास अपने बच्चों को रखने का हाउसिंग यानी कि अकोमोडेशन का इंतजाम है। अगर ये सारी चीज़ें पूरी करते हैं आपका कॉलेज, तो पॉसिबिलिटी है कि आपके कॉलेज में अभी तक कोई रिस्क ना हो। मगर मेरी जो रिकमेंडेशन है, जो भी आपका कॉलेज है, A B C private college है, अगर वहाँ पर उतना टाइम रिस्की ही रिस्की है जब तक प्रॉपर फ्रेमवर्क नहीं आता, जब तक प्रॉपर ऑडिट नहीं होता और ऑडिट में आपके कॉलेज का ऑडिट जो पास नहीं होता। अगर अभी तक आपने ये नहीं सुनी बात कि आने वाले दिनों में private college पे बड़ा एक्शन हो सकता है, तो आपके लिए आने वाला जो साल है, जो आप डिसीज़न लेंगे, वो बहुत रिस्की हो सकता है। दूसरा, जो बच्चे पैकेज करते हैं उनके लिए बहुत रिस्की है, 110% रिस्की है, क्योंकि उन कॉलेजेस में तो कोई बच्चा नॉर्मली जाता ही नहीं और वहाँ पर पोस्ट ग्रेजुएट वर्क परमिट होता ही नहीं। जो बच्चे पाथवे में जा रहे हैं, जहाँ पाथवे वाले कोर्स ले रहे हैं, उनके लिए भी बहुत रिस्की होने वाला है 2024। ऐसा ना हो कि आप कहीं से पैसा इकट्ठा कर कर एक बार 10-12 लाख दो और उसके बाद आपको पता लगे कि आपका कॉलेज बंद हो गया और वो 10-12 लाख जो आपने दे दिया वो भी वापस ना आए और उसके बेस पे आप travel भी ना कर पाए, मतलब और भी ज़्यादा आप फंस जाएं कि आपने अपने सारे रास्ते भी बंद कर लिए और जहाँ से पैसा इकट्ठा किया था उनका पैसा भी वापस नहीं आया। तो थोड़ा सा देखकर आपको चलना चाहिए। जो भी आपके क्वेश्चन है, जो भी डाउट है, आप नीचे लिख दीजिए। नीचे दिए गए नंबर पे आप हमारी टीम से बात कर सकते हैं। हमारी कोशिश रहती है अगर आप हमारे साथ प्रोसेस करते हैं तो आपको पब्लिक कॉलेज दिया जाएगा। ट्वेल्थ के बाद 2 साल का प्रोग्राम, बैचलर या मास्टर किया है तो आपको 1 या 2 साल जो भी प्रोग्राम आप लेना चाहते हैं, कोई भी प्रोसेसिंग फ़ीस हमारी नहीं है। अगर आपके, आपकी मैरिज हो चुकी है, आप study visa अप्लाई करना चाहते हैं तो आप अपने स्पाउस का साथ में फ़ाइल लगा सकते हैं। अगर आपके बच्चे हैं तो आप अपने स्पाउस और बच्चों की फ़ाइल साथ में लगा सकते हैं, सभी का साथ में वीज़ा आ सकता है। थैंक यू सो मच इस वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए। आप सभी से रिक्वेस्ट करूंगा कि आप हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब और इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दें। Thank you so much.